हेलो बच्चों, गुड आफ्टरनून, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब घर पर अच्छे से होंगे। तो मैं आपका वेलकम करती हूँ अपनी हिंदी क्लास में। तो बच्चों, हम आपकी बुक अंकुश हिंदी पाठमाला भाग टू पढ़ रहे हैं। हम आपका लेसन नंबर एट हमने स्टार्ट किया था, नाव चली। बच्चों, नाव के बारे में पता है ना? छोटी छोटी जो बोट कश्तियां होती हैं उन्हें नाव, जो पानी के ऊपर चलती उन्हें नाव कहते हैं। तो यहाँ पे एक अच्छी सी पोयम है, मैंने ये आपको समझाई है। एक बार मैं फिर से इसको आपको समझा देती हूँ। इठलाती बल खाती, देखो जलधार चली, कागज की नाव चली, पानी के पांव चली, लहर लहर दौड़ रही, शहर चली गांव चली, छोड़ छोड़ नदिया को सागर के पार चली, फूल भरी नैया है, बहती पुरवैया है, बच्चे सब बोल रहे हैया हैया है, भैया तट छोड़ छोड़ नैया मझधार चली। अब देखो बच्चों, इस लेसन में क्या बताए, इठलाती यानी कि नखरे करती हुई, ऐसे बल खाती हुई, देखो पानी की धारा जो है चल रही है। पानी की धारा होती है ना, कभी इधर कभी इधर इधर, नखरे करती हुई इतराती हुई जो है पानी की जो ये धार है ये चल रही है। कागज की नाव, अब बच्चे सारे जहां पर भी बच्चों को पानी दिखता है वहां पे वो क्या करते हैं, कागज की नाव बनाकर उसको पानी में छोड़ देते हैं। अब देखो ये दोनों भाई बहन हैं, इन्होंने क्या किया, कागज की हर रंग बिरंगी कलर के, उन्होंने हर कलर के जो है पेज लिए, उनसे जो है छोटी छोटी बोर्ड बनाए, नावें बना के उसको पानी पर छोड़ दिया है। पानी के पांव चली, पानी ये नाव जो है पानी को क्या समझ रही है, अपने पैर समझ समझकर उस पर चल रही है। अब लहर लहर दो, लहर जब पानी की लहरें आ रही है तो वो कभी शहर की तरफ, कभी गांव की तरफ, कभी वो नदी को छोड़कर सागर यानी कि समुद्र के तरफ जा रही है। फूल भरी नहीं है यानी कि हर कलर की नाव है, रंग बिरंगी, ऐसा लग रहा है जैसे फूलों से भरी हुई नाव है। बहती पूरब, पूरब से आने वाली जो हवा होती है उसे कहते हैं पुरवैया। पूरब की तरह से हवा जो आ रही है वो जो है इन नावों को धकेल रही है और और ये नावें जो है आगे बढ़ती जा रही है। बच्चे सब साथ में क्या बोल रहे हैं, हैया हैया हे बोल रहे हैं। अब ये अपने भैया को कह रही कि भैया देखो ये तट छोड़कर, यानी कि किनारा, तट मीन्स किनारा छोड़कर ये नैया, ये हमारी नाव जो है मझधार यानी कि पानी के बीचों बीच चल रही, किनारा छोड़कर ये पानी के बीचों बीच चल रही है। अब बच्चों इसमें क्या बताए, इस लेसन का मतलब यही है कि ये पानी के बारे में बता रहे हैं, किस तरह जो है पानी की लहरें आती है, किस तरह लहरें जो है पहले शहर की तरफ, फिर गांव के, फिर नदी नदी को छोड़कर सागर की तरफ जाती है। पानी के बारे में ये बताया जा रहा है कि नदी किस तरह जो है हर जगह से बहती हुई जो है समुद्र में जाकर मिलती है, ठीक है। हमने इसके मौखिक क्वेश्चन आपको कल समझाया, आज हम इसके शब्दार्थ आपको समझाएँगे। अब आपका पेज नंबर 54 आज आपका होमवर्क है। यहाँ पे कुछ शब्दार्थ है, इसको आपको आज अपनी कॉपी पे करना है, लेसन नंबर आठ डाल के। लेसन नंबर सेवन अगर कंप्लीट हो गया तो आज लेसन नंबर एट आपको स्टार्ट करना है। शब्द अर्थ, शब्द को इंग्लिश में वर्ड कहते हैं, हिंदी में शब्द कहते हैं और उर्दू में अल्फाज कहते हैं। अर्थ को हिंदी में अर्थ कहते हैं, इंग्लिश में मीनिंग और उर्दू में माने, ठीक है। शब्द अर्थ, यहाँ से एक लाइन खींचनी, इधर शब्द इधर अर्थ करके इन सबको लिखना है। इस तरह नहीं लिखना है, पहले ये इठलाती, जलधार, सागर, नैया, पुरवैया, मजदार एक लाइन में, और उसके आगे आगे जो आंसर है वो उसके आगे आगे लिखेंगे, ठीक है। पहला क्या है, इठलाती। इठलाती मीन्स नखरे करती, नखरे करना। उसके बाद जलधार, जलधार मीन्स पानी की धार, पानी की जो धार होती है उसको कहते हैं जलधार। सागर, सागर मीन्स समुद्र, यानी कि सी, जहां पे सारे जगहों का पानी मिलता है उसे कहते हैं समुद्र। उसके बाद जो है नैया, नैया मीन्स बच्चों नाव, बोट। उसके बाद है पुरवैया, पुरवैया मीन्स पूरब दिशा से चलने वाली हवा, जो हवा पूरब की तरफ से आती है उसे कहते हैं पुरवैया, ठीक है। उसके बाद देखो, उसके बाद है बच्चों मझधार। मझधार मतलब बीच धारा में, पानी के बीचों बीच धारा में बहती हुई जाना, ठीक है, उसे कहते हैं मझधार। पहला है इठलाती, नखरे करती, दूसरा है जलधार, पानी की धार, तीसरा है सागर यानी कि समुद्र, चौथा है नैया यानी कि नाव, पुरवैया यानी पूरब दिशा से चलने वाली हवा, मझधार यानी कि बीदर। बच्चों आप लोग क्या करते हो, जो बड़ा होता है आंसर अर्थ उसको आप शब्द में लिख देते हो, शब्द में उसको नहीं लिखना है, उसको आपको अगर आपके आंसर वाले लाइन में नहीं आ रहा तो उसको नीचे लिख के दूसरा शब्द उससे नीचे लिखना है। आप लोग शब्द को उसमें लिख देते हो, आंसर को खिचड़ी पिचड़ी कर देते हो, सारा गलत कर देते हो। तो आपको अच्छे से जो है लिखना है, अच्छे से जो है आपको अपना काम कंप्लीट करना है, अच्छे से लिखना है। मैंने आपको क्लासरूम में भी कितनी बार समझाया है कि जो शब्द है उसी के आगे उसका अर्थ होना चाहिए, ठीक है। आप शब्द में अर्थ, अर्थ में शब्द, इस तरह की गड़बड़ी बिल्कुल नहीं करेंगे। अगर आपने ऐसे लिखा तो मैं एक्सेप्ट कॉपी को नहीं करूंगी, ठीक है। अच्छे से प्यारे बच्चों, अच्छे से जो है जैसा समझाया वैसा आप इसको लिखिए। ओके, अल्लाह हाफिज, थैंक यू.